आज की इस वीडियो हम CLASS 11TH में जितने ही बच्चे हैं उन सभी बच्चों के लिए वीडियो रहने वाली है। आज हम फिजिक्स का सैंपल पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं, जो आपका डीओई की तरफ से ये जो सैंपल पेपर लॉन्च किया गया है। अब यहाँ पर आज हम Section E करने जा रहे हैं, बाकी Section A B C D आपको ऑलरेडी करा दिया गया है। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहां पर आपको सारी की सारी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा और आपको वहां पर प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जिसमें जो है सारी की सारी वीडियोस वहां पर क्रिएट कर दी गई हैं। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये आपका जो सैंपल पेपर रहने वाला है ये FINAL TERM का रहने वाला है, यानी कि जो आपके एनुअल एग्जामिनेशन होने वाले हैं 15 से लेकर, तो फिर उन सभी बच्चों के लिए वीडियो रहेगी। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं Section E से। और बहुत सारे बच्चे जो हैं इस वाले सैंपल पेपर की पीडीएफ भी मांग रहे हैं, तो फिर मैं आपको यहाँ पर telegram channel का भी लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ। वहाँ पर मैं आपको ये वाली जो सैंपल पेपर का जो पीडीएफ है वहाँ पर मैं शेयर कर दूंगा, वहाँ पर से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और बाकी ये आपका सैंपल पेपर है डीओई का, जहाँ पर ये आपका Section A है, ये है आपका Section B और इसके बाद है आपका Section C और इसके बाद Section D। इन सभी का सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी करा दिया है और आज हम Section E करने जा रहे हैं। Section E में जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको ये रोटेशन मोशन का है। इसमें जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें आपको ये बोला गया है कि रोटेशन एनालॉगी बतानी है force in a linear motion. जैसे फोर्स होता है लीनियर मोशन में, वैसे आपको रोटेशनल एनालॉगी में जो है फोर्स का क्या होता है वो आपको यहाँ पर बताना है। तो फिर फोर्स जो है वो रोटेशन मोशन में टॉर्क के नाम से जाना जाता है और टॉर्क को हम मोमेंट ऑफ फोर्स के नाम से भी जानते हैं। तो फिर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सेकंड में आपको ये पूछा गया कि टॉर्क जो है वो यहाँ पर से टॉर्क का सही जो फॉर्मूला है वो यहाँ पर कौन सा होगा, तो फिर ऑप्शन नंबर सी जो है वो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। आर क्रॉस एफ वेक्टर इसका फॉर्मूला होता है टॉर्क का। और थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन में आपको ये बोला गया है कि आपके पास ना 120 न्यूटन का फोर्स है, is required to open a nut using a spanner of length 10 centimetre. यहाँ पर जो आपके पास एक स्पैनर है जिसकी जो लेंथ है वो यहाँ पर 10 सेंटीमीटर है, उससे एक नट को ओपन किया जाता है 120 न्यूटन फोर्स के साथ। और यहाँ पर आपको ये बोला गया है कि अनदर जो स्पैनर है उसकी जो लेंथ है वो है आपकी 6 सेंटीमीटर। और यहाँ पर आपको ये बोला गया है कि उसी सेम नट को ओपन करने के लिए जो आपका फोर्स रिक्वायर होगा वो आपका क्या होगा। तो फिर यहाँ पर जो दोनों का टॉर्क है वो इक्वल होगा। बाकी क्वेश्चन को यहाँ पर आपको थर्ड क्वेश्चन में ये बोला गया है कि आपके पास एक फोर्स है जो है आपकी 120 न्यूटन और यहाँ पर आपको लेंथ गिवन है वो है आपकी 10 सेंटीमीटर किसी नट की। और सेकंड कंडीशन में आपके पास सेम नट है और यहाँ पर जो आपको फोर्स बतानी है कि कितनी फोर्स से इसको ओपन कराया जा सकता है। और यहाँ पर आपको लेंथ गिवन है, इसकी लेंथ है आपकी 6 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर आपको फोर्स की वैल्यू फाइंड करनी है। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर से आपको टॉर्क का फॉर्मूला पता होना चाहिए। टॉर्क होता है आपका आर क्रॉस एफ वेक्टर।
अगर यहाँ पर से हम टॉर्क की वैल्यू निकाल लें तो फिर यहाँ पर हम पुट करके फोर्स की वैल्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि दोनों के दोनों सेम नट है, दोनों का टॉर्क सेम होगा। यहाँ पर से आर वेक्टर हो जाएगा आपका टेन सेंटीमीटर और इसको मीटर में चेंज करते हैं, ये हो जाएगा आपका डिवाइडेड बाय हंड्रेड इंटू में एफ वेक्टर होगा आपका वन ट्वेंटी न्यूटन। एक जीरो से ये वाला जीरो कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, टॉर्क आ जाएगा आपका ट्वेल्व न्यूटन मीटर। अब यहाँ पर से हमें आसानी से जो फोर्स की वैल्यू है वो मिल जाएगी। सेम फॉर्मूला यूज करते हैं, टॉर्क इज इक्वल टू में R vector cross F vector. यहाँ पर टॉर्क की वैल्यू है हमारे पास ट्वेल्व न्यूटन मीटर और जो इसकी लेंथ है वो है आपकी सिक्स सेंटीमीटर, मीटर में चेंज करते हैं तो डिवाइड बाय हंड्रेड इंटू में एफ वेक्टर। इसकी वैल्यू आपको यहाँ पर से मिल जाएगी। ये हो जाएगा आपका twelve into hundred divided by six is equal to में एफ वेक्टर। इसकी वैल्यू मिल गई आपको, ये से कट गया टू और एफ वेक्टर आ गया आपका टू हंड्रेड न्यूटन। फोर्स मिल गई आपको यहाँ पर और ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी में जो आपका बी पार्ट है इसमें आपको बोला गया है if applied torque on a system is zero, अगर जो अप्लाइड टॉर्क है वो जीरो है तो फिर देन फॉर दैट सिस्टम इनमें से कौन सी कंडीशन जो है वो यहाँ पर ट्रू होगी। तो फिर यहाँ पर आपको फर्स्ट में बोला गया कि moment of inertia is zero, angular velocity is zero, angular acceleration is zero या फिर नन ऑफ द अबव। तो फिर मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ जब भी आपका जो अप्लाइड टॉर्क है अगर वो जीरो होता है किसी सिस्टम का तो फिर यहाँ पर जो आपकी एंगुलर वेलोसिटी होती है वो आपकी कांस्टेंट होती है, और अगर एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो फिर जो आपका यहाँ पर एंगुलर एक्सेलरेशन होगा वो आपका यहाँ पर जीरो हो जाता है, क्योंकि आप जब भी जो है एंगुलर वेलोसिटी का जो डिफ्रेंसिएशन करोगे तो फिर एंगुलर एक्सेलरेशन मिलेगा और कांस्टेंट टर्म का जो आपका डिफ्रेंसिएशन होता है वो हमेशा जीरो होता है। तो फिर यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर सी है वो आपका करेक्ट आंसर होगा, angular acceleration will be zero. Second वाली जो आपकी केस स्टडी है ये आपकी एस्केप वेलोसिटी पर रहेगी और यहाँ पर ये जो आपका चैप्टर रहेगा ये रहेगा ग्रेविटेशन से। और यहाँ पर आपका इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है ये आपको बोला गया है कि if mass of the body A is larger than the mass of body B then escape speed of A. तो फिर यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ जो आपकी एस्केप स्पीड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका अंडर रूट में टू जी एम बाय आर, और अगर इसको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के टर्म्स में रिप्रेजेंट किया जाए तो फिर ये होता है आपका अंडर रूट में टू जी आर. और यहाँ पर जो आपका ये फॉर्मूला होता है ये बॉडी के मास पर डिपेंड नहीं करता, ये प्लेनेट के मास और रेडियस पर डिपेंड करता है। तो फिर यहाँ पर से जो इन दोनों बॉडी का मास जो है वो अगर ज़्यादा हो या फिर कम, पर दोनों का जो फॉर्मूला होगा या फिर जो एस्केप स्पीड होगी वो दोनों की इक्वल होगी। तो फिर यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए है will be equal to speed of B, वो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। दोनों की एस्केप स्पीड जो है वो यहाँ पर बराबर होगी, क्योंकि जो आपका फॉर्मूला है उसमें जो मास यूज होता है वो प्लेनेट का होता है और जो रेडियस होती है वो भी प्लेनेट की होती है। तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
यहाँ पर आपको सेकंड क्वेश्चन में बोला है कि suppose escape velocity for two identical object A and B thrown from the surface of earth and moon are V A and V B respectively then. यहाँ पर आपको एस्केप वेलोसिटी गिवन है दो आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स की, एक को यहाँ पर से अर्थ की सरफेस से फेंका जाता है और दूसरे को मून की सरफेस से। और यहाँ पर आपको बोला गया है कि एस्केप वेलोसिटी जो है अर्थ की वो यहाँ पर वी ए से रिप्रेजेंट की गई है और मून की जो है वो है वी बी। और फिर यहाँ पर जो आपको करेक्ट ऑप्शन जो है यहाँ पर आपको चूज करना है, तो फिर यहाँ पर जो आपका सी ऑप्शन होगा वो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। जो आपकी एस्केप वेलोसिटी होती है अर्थ की वो कंपेरेटिवली मून के एस्केप वेलोसिटी से ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आपको बोला गया है the escape velocity on the earth is 11.2 kilometre per second. The escape velocity on a planet having mass twice that of the earth and radius half that of the earth will be. तो फिर यहाँ पर आपको बोला गया है कि एस्केप वेलोसिटी जो है अर्थ की वो है आपकी 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड और यहाँ पर आपको एस्केप वेलोसिटी बतानी है एक प्लेनेट की जिसका जो मास है वो अर्थ के मास के दो गुना है और यहाँ पर जो उसकी जो रेडियस है वो अर्थ की रेडियस से हाफ है। तो फिर यहाँ पर आपको एस्केप वेलोसिटी बतानी है। चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि आपके पास ना एक अर्थ है और एक दूसरा प्लेनेट है और यहाँ पर आपको अर्थ की जो एस्केप वेलोसिटी गिवन है वो है आपकी 11.2 किलोमीटर पर सेकंड और यहाँ पर आपको जो अर्थ का मास गिवन है यहाँ पर हमने लेट कर लिया जो अर्थ का मास है वो है आपका कैपिटल एम और जो आपका अर्थ की रेडियस है वो है आपकी कैपिटल आर। और यहाँ पर आपका ये एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है। और यहाँ पर आपको ये बताना है कि दूसरे प्लेनेट पर जब जो उस वाले प्लेनेट का मास है वो अर्थ के मास के दो गुना है और जो उसकी रेडियस है दूसरे वाले प्लेनेट की वो अर्थ के रेडियस के वन बाय टू है, यानी कि अर्थ के रेडियस के हाफ है। तो फिर यहाँ पर आपको एस्केप वेलोसिटी बतानी है। एस्केप वेलोसिटी का आपका फॉर्मूला क्या होता है, अंडर रूट में two G M upon R. अब यहाँ पर आपको सारा का सारा डेटा गिवन ही है। इसकी वेलोसिटी जो एस्केप वेलोसिटी है ये आपकी 11.2 किलोमीटर आपको क्वेश्चन में गिवन ही है। यहाँ पर आपको इसकी एस्केप वेलोसिटी बता, बतानी है इस वाले प्लेनेट की। तो फिर चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले सारा सारा जो आपका डेटा है वो यहाँ पर कंक्लूड कर लेते हैं। ये हो जाएगा आपका जी और यहाँ पर आपका इस प्लेनेट का मास है वो है आपका टू एम, यानी कि अर्थ के, अर्थ का जो मास है उसका डबल है और यहाँ पर जो इसकी रेडियस है वो है आपकी आर बाय टू। अब यहाँ पर से एस के वेलोसिटी हो जाएगी आपकी अंडर रूट में टू आपका ऊपर चला जाएगा, ये हो जाएगा आपका two into four G M by R और फोर को अगर हम रूट से बाहर निकालेंगे तो फिर ये हो जाएगा आपका two times of under root में two G M upon R. और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी वैल्यू जो है वो हमें क्वेश्चन में गिवन ही है। इसकी जो वैल्यू है वो है आपकी 11.2 किलोमीटर। तो फिर यहाँ पर से एस के वेलोसिटी क्या हो जाएगी, टू इंटू इसकी वैल्यू है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। तो फिर एस की वेलोसिटी होगी आपकी 22.4 किलोमीटर पर सेकेंड।
तो फिर ये हो गया इसका आंसर और ये सारे के सारे क्वेश्चंस थे जो Section E के थे। तो फिर इस वीडियो में इतना ही। बाकी आपका जो सैंपल पेपर है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। और बाकी नेक्स्ट वीडियो में आपको हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताएंगे। तो फिर जो उसकी वीडियो का लिंक है आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहां पर आपको मिल जाएगा। तो फिर ये था आपका Section E का सॉल्यूशन। बाकी सेक्शन ए, बी, सी और डी आपको ऑलरेडी करा दिए गए हैं। जिन बच्चों ने वाली वीडियो नहीं देखी है आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, आपको वहां पर सारी की सारी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा। और मैंने आपके लिए प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दी गई है जहां पर आप सारी की सारी वीडियोस को एक साथ देख सकते हैं। और बाकी वीडियो अच्छी लगी तो फिर वीडियो को लाइक कर देना। और इसके बाद हम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर बात करेंगे जो आपके टर्म वन और टर्म टू के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, जहां पर जो फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके पेपर में। तो फिर इसके बाद आपको उसकी भी वीडियो मिल जाएगी। आप चैनल से जरूर से कनेक्ट कर लेना। और जितने ही बच्चों ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, मैं आपको बता दूं वहां पर मैं आपको इसकी सैंपल पेपर की जो पीडीएफ है वो भी वहां पर आप प्रोवाइड कर दूंगा। तो फिर डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का भी लिंक मिल जाएगा, वहां पर से विजिट करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और वहां पर मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पर से डाउनलोड करके आप इसको सॉल्व भी कर सकते हो। तो फिर इस वीडियो में इतना ही। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो फिर वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जैसे कर देना। बाकी मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।